हेलो गाइस, आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। एंड आज का जो टॉपिक है बेसिकली बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये टॉपिक बेसिकली उन डेवलपर्स के लिए है जो डीएस को समझना चाहते हैं कि डीएस होता क्या है एंड इसका क्या यूज है, इसको कैसे हम करें। तो ये पूरा मैं पूरा पाथ बताऊंगा कि हम इसको कैसे कवर कर सकते हैं। तो आइए इसको समझते हैं। पहले हम बात करते हैं dsa होता क्या है। जो dsa का फुल फॉर्म है वो है data structure algorithm. अब data structure एक है एंड algorithm एक है। अब पहले हम समझेंगे कि data structure क्या होता है, ठीक है। अब मान लो ये मेरा कोई मोबाइल डिवाइस है, ठीक है। इसके अंदर मैं मान लो यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स देख रहा हूँ, यहाँ पे कोई डेटा पड़ा हुआ है या यहाँ पे कोई डेटा शो हो रहा है। अब मैं उस डेटा को कितनी एफिशिएंटली और कितने कम टाइम में और उसकी क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी रहेगी, उसकी क्या स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी रहेगी डेटा की, उसको कितना एफिशिएंटली डिवाइस में मैं लोड करता हूँ, उसको हम कहते हैं डेटा को स्ट्रक्चर करना, ठीक है। तो ये हो गया data structure की डेफिनेशन कि हम डेटा को कैसे स्ट्रक्चर करते हैं और कितनी एफिशिएंसी वे में उसको दिखाते हैं, ठीक है। अब इसमें दो चीजें कवर होती हैं हमारी, एक तो होता है टाइम, ठीक है, टाइम को कवर करना, और दूसरा होता है हमारा स्पेस, ठीक है। ये दोनों को ये data structure कवर करता है। अब algorithm क्या होता है गाइस? algorithm होता है, मान लो मेरी कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, कि इस प्रॉब्लम को मैं कैसे सॉल्व करूं, ठीक है। अब इसके मैं कुछ स्टेप्स लिखूंगा, स्टेप्स वन, स्टेप्स टू, ऐसे करके सो ऑन, ठीक है। ये मेरे स्टेप्स रहेंगे इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अब जब ये स्टेप्स जो होंगे, बेसिकली मान लो कि मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा, देन उसके बाद ये लॉजिक लगाऊंगा, उस लॉजिक को मैं इससे डिवाइड करूंगा, इससे मल्टीप्लाई करूंगा, देन उसके बाद उसका कुछ रिजल्ट आएगा जो मैं रिटर्न करूंगा, जो मेरा एक्चुअल रिजल्ट होगा। तो ये होता है algorithm के steps of instruction to solve a problem. तो ये था dsa के बारे में कि dsa होता क्या है, ठीक है गाइस। आशा करता हूं आप लोगों को ये चीज सारी समझ में आ गई होगी। तो अभी मैं डिस्कस करूंगा कि how to start, ठीक है, हम स्टार्ट कैसे करें इस चीज को, कि इसका जो प्रॉब्लम है इसके बारे में पहले मैं बताना चाहता हूं कि आप लोग पहले टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है उसके बारे में पढ़ें, ठीक है। दूसरा जो है वो है स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, इसके बारे में पढ़ें। देन उसके बाद आप लोग पढ़ें एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है, कि एक प्रोग्राम लैंग्वेज आपको जरूरी है इसको सॉल्व करने के लिए, like C plus plus, Java या golang, कोई भी आप इसके लिए चूज कर सकते हो। पाइथन भी है, उसको किसी को भी इंक्लूड कर लें इसको चलाने के लिए, ठीक है। उसके बाद आप सॉल्व करें, लाइक आप इसके अंदर सॉल्व करें dsa की प्रॉब्लम्स, ठीक है। algorithm आपको पता चल गया, डीएस आपको पता चल गया, देन इसकी जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स होती हैं वो भी आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये था कि how to start. अब गाइज ये तो हो गया इंट्रो फॉर डीएस। अब फर्दर जो आगे वीडियोस आएंगी उसके अंदर मैं ये बताऊंगा कि आप टाइम कॉम्प्लेक्सिटी से स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है एंड उसको कहाँ से पढ़ सकते हैं, उसके कुछ रेफरेंसेस मैं आपको दूंगा, ठीक है गाइस। तो ये मेरा फर्स्ट वीडियो था dsa के रिगार्डिंग। आगे ट्यूटोरियल्स ऐसे आते रहेंगे तो उनके साथ बने रहें और इस वीडियो को भी, इस वीडियो के साथ बने रहें। Thank you for watching guys, subscribe करते रहें और अपना प्यार ऐसे ही बांटते रहें।